हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों, आज की वीडियो में देखेंगे, जानेंगे इलेक्ट्रिक वायरिंग करने के लिए दीवार में झिरी प्रॉपर तरह से, सही तरह से, जेन्युइन तरीके से कैसे करते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से A to Z cumpleat आपको दिखलाया गया है, बतलाया गया है हर मशीन से। इस वीडियो को देखने के बाद आपका हर तरह का डाउट क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से कटिंग करना चाहिए, किस मशीन से करना चाहिए, किस मशीन से क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, किसमें कितना सेफ्टी है। A to Z cumpleat her step को दिखलाया गया है, बतलाया गया है। इस वीडियो को देखने के बाद कहीं पे भी आप Jhiri cutting कर सकते हैं और फाइनल डिसाइड कर सकते हैं कि किस मशीन से प्रॉपर तरह से, सही तरह से Jhiri cutting किया जाता है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को A to Z cumpleat पूरा ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, किसी भी दीवार पे अगर आप Jhiri cutting करके पाइप लगाना चाहते हैं किसी भी मशीन से, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, अच्छी तरह से दीवार पे पानी से भिगोना। जब अच्छी तरह से पानी से भिगो देंगे तो कोई भी मशीन हम चलाएंगे, चाहे Cutter हो या grinder हो या वॉल ग्रोविंग चेसर मशीन हो, उससे हमारा धूल जो है, डस्ट है, वो नहीं ज़्यादा उड़ेगा। देखिए, अगर अच्छी तरह से आप पानी से तर कर देते हैं दीवार पे तो बिल्कुल नहीं उड़ेगा, लेकिन थोड़ा बहुत अगर अच्छी तरह से आप नहीं करते हैं, थोड़ा सा ही पानी मारते हैं तो भी धूल की मात्रा है वो लगभग 60 से 80% कम हो जाता है, मात्र 20% रहता है। अगर अच्छी तरह से मार दें तो मान के चलिए 95% आपका बिल्कुल जो डस्ट है वो नहीं उड़ता है। तो हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि ज़रूरी है अच्छी तरह से पानी से दीवार को भिगोना। हम ज़्यादातर क्या करते हैं, अच्छी तरह से दीवार को भिगो लेते हैं पानी से, उसके बाद ही मशीन से कटिंग करते हैं। यहाँ पे हम बारी बारी हर मशीन से कटिंग करके आपको दिखाएंगे। जैसे grinder मशीन हो गया, या जो टाइल्स Cutter मार्बल के लिए आता है Cutter मशीन वो हो गया, या वॉल ग्रोविंग मशीन जो आता है जिसे wall chaser के नाम से जाना जाता है वो हो गया। और आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको ये भी समझ में आएगा कि आपके लिए कौन सा बेहतर मशीन है, आपको कौन सा मशीन लेना चाहिए या Jhiri cutting करने के लिए कौन सा सही मशीन होता है। हम आपको A to Z cumpleat दिखलाएंगे, बतलाएंगे। आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, तो उसके बाद आप कहीं पे भी अच्छी तरह से झिरी की कटिंग कर सकते हैं और डिसाइड आप कर सकते हैं कौन सा मशीन आपके लिए बेहतर है Jhiri cutting करने के लिए।
किसमें आपको सेफ्टी मिलता है और किसमें आपको प्रॉपर सेफ्टी नहीं मिलता है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ, जो डस्ट होता है, धूल होता है, वो जो उड़ता है, इसे हम लोग इग्नोर करके काम कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कई तरह के प्रॉब्लम हमें होते हैं। एक तो हमारे आँख को प्रॉब्लम ये पहुँचाता है ये धूल और डस्ट, और दूसरा चीज़ एलर्जी भी होता है, बहुत तरह के नुकसान होते हैं। तो कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए धूल और डस्ट को, इससे बचाव ज़रूरी है। तो इसलिए कभी भी अगर आप काम कर रहे हैं तो ज़रूरी है अच्छी तरह से पानी मारना और उसके बाद झिरी कटिंग करना। कुछ ऐसे कंडीशन होते हैं जहाँ पे हम लोग धूल के लिए पानी नहीं मार सकते हैं, लेकिन जहाँ पे अगर पानी मार सकते हैं वहाँ पे पानी ज़रूर मारिए। अब यहाँ पे हमने पानी को अच्छी तरह से मार लिया हुआ है। अब यहाँ पे जो वाल ग्रोविंग मशीन है उससे हम Jhiri cutting कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जो इसमें पाइप लगाने के लिए रहता है, जो धूल डस्ट है वो अलग जाए, वो हमने नहीं लगाया है। और यहाँ पे जिस हिसाब से धूल है वो बिल्कुल ना के मात्रा में है। मान के चलिए अगर इतना दूर में हमने जितना Jhiri cutting किया, अगर पानी नहीं मारते तो यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं देता। अब यहाँ पे ये जो है लिंटर है यानी बीम है। अब इसके ऊपर थोड़ा धूल ज़्यादा उड़ेगा। क्यों उड़ेगा? क्योंकि इसके अंदर पानी नहीं जाता है। जैसे देखिए ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया यहाँ पे, जिसके अंदर पानी अच्छी तरह से चला जाता है। जैसे ये दीवार पे अब ये तर है, जो इसके अंदर से डस्ट होता है, गर्दा होता है, जब वो उड़ेगा तो वो पानी पकड़ लेगा, ज़्यादा नहीं उड़ता है। इसलिए ज़रूरी है पानी आपको अच्छी तरह से दीवार पे मारना। तो ये हमारा वाल ग्रोविंग मशीन है, जिसे wall chaser के नाम से भी जाना जाता है। अब ये कटिंग हो गया है। इस पे क्या करेंगे, जो चीसल होता है यानी छेनी, वो छेनी और हथौड़ी यानी हैम्बर, हैम्बर यानी हथौड़ी हम लोग बोलते हैं उसे हैम्बर हो गया। छेनी जिसे चीसल के नाम से जाना जाता है, उससे हम लोग इसको ईजिली इस तरह से तोड़ लेंगे। इस तरह से वाल की कटिंग करके हम लोग पाइप लगा देंगे इसके अंदर। ये जो अभी कटिंग हम कर रहे हैं ये पाइप के लिए है। अब यहाँ पे हमने कटिंग कर लिया है, इस तरह से आप कटिंग कर सकते हैं। ये तो हो गया हमारा पाइप के लिए, इसके अंदर हमारा पाइप आ जाएगा। अब चलिए हम बात करते हैं बोर्ड अगर कटिंग करना हो तो उसके लिए वाल ग्रोविंग मशीन से बोर्ड की कटिंग हम लोग नहीं कर सकते हैं, उसके लिए grinder मशीन ही चाहिए। जो हमारा grinder मशीन है वो छः इंच का ब्लेड लगा हुआ है और बोर्ड का जो साइज है उसको मार्किंग कर लेंगे। और कभी भी बोर्ड से एक इंच बड़ा कटिंग करना चाहिए, यानी एक इंच गैप होना चाहिए, उसके अंदर मसाला जाएगा तब जाके वो पकड़ बनाता है। बिल्कुल बराबर कटिंग आपको नहीं करना है। और थोड़ा सा ये ऊपर से जो झिरी है ना पाइप का, थोड़ा सा ऊपर से ज़रूर कटिंग करेंगे। इससे क्या होता है, आपका जो पाइप है, जो बोर्ड रहता है, उसके अंदर जो कटिंग रहता है होल का, वो थोड़ा डिप होता है, तो इसलिए ज़रूरी है ऊपर से कटिंग करना।
और यहाँ पे जो बोर्ड है इसको थोड़ा सा ज़्यादा कटिंग कर देंगे ताकि जो चीसल है, हैम्बर है, उससे हमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगे तोड़ने में, ईजिली हमारा टूट जाए। जैसे यहाँ पे हम जब कटिंग कर रहे हैं तो ईजिली हमारा कटिंग हो रहा है, ज़्यादा मेहनत नहीं लग रहा है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, अब ये पाइप हमारा डीप में आएगा तो ईजिली चला जाएगा बोर्ड में। तो यहाँ पे चलिए हम फटाफट कटिंग कर लेते हैं और कटिंग करने के बाद यहाँ पे बोर्ड रखते हैं और आपको दिखलाते हैं दीवार से बाहर कितना होना चाहिए। एक चीज़ हम आपको बता दें, कभी भी कटिंग हम कर रहे हैं, बोर्ड अगर लगा रहे हैं तो जो वाल होता है दीवार, उससे आठ एम एम हमारा जो बोर्ड है वो बाहर आना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। अगर कम रहता है, जैसे पाँच एम एम है तो भी चलेगा, बराबर हो जाए तो भी चलेगा, लेकिन आठ एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे हमने पाँच एम एम लिया हुआ है, मात्र पाँच एम एम हमारा दीवार से बाहर आया हुआ है। तो इस तरह से ये तो हमारा हो गया तीन मॉडलर का। इसी तरह से आठ मॉडलर, बारह मॉडलर, जो भी आपका साइज है। कभी भी एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा, जो होल होता है हमारा बोर्ड का, उसी के सामने पाइप वाला होल का साइज का कटिंग कीजिएगा। ऐसा नहीं कि पाइप लगाने के समय जो बोर्ड का होल है कहीं और चला गया, इस बात को भी ध्यान में रखना होता है। तो यहाँ पे हमारे जैसे ये आठ मॉडलर है, इसको कटिंग कर ले रहे हैं। जो पाइप हमारा आएगा बोर्ड में उसके लिए थोड़ा सा डिप हमको ऊपर से ही करना होता है, तो वो भी हम कर लेते हैं। और अच्छी तरह से यहाँ पे जो हमारा दीवार है, जैसे ये ईंट है, ईंट को अच्छी तरह से कटिंग कर लेते हैं। और हमेशा ध्यान रहे एक इंच बड़ा ज़रूर कटिंग करना चाहिए। बोर्ड के हर साइड से आपको 10 एम एम मिनिमम गैप होना चाहिए, जिससे उसके अंदर मसाला जाएगा तो पकड़ बनाएगा, मजबूत होगा, कभी हिलेगा नहीं आपका बोर्ड। इस बात को ध्यान में रखना है और चीसल और हैमर से यहाँ पे तोड़ देना है और तोड़ करके हम लोग बोर्ड लगा देंगे। और हमेशा ध्यान में रखिएगा जो बोर्ड है हमारा वो पाँच से आठ एम एम बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि प्लस्तर जो रहता है वो दस एम एम होता है। थ्योरी के हिसाब से बहुत से जगह पे प्लस्तर मोटा भी होता है, लेकिन हमें दस एम एम के हिसाब से रखना है, पाँच एम एम बाहर। अब यहाँ पे grinder मशीन है, उससे हम कटिंग कर रहे हैं। grinder मशीन जो है वो हमारा पाँच इंच का है। इसके अंदर ब्लेड जो है वो पाँच इंच का भी लग जाता है, छः इंच का भी लग जाता है। तो छः इंच अगर हम लगाते हैं तो ज़्यादा डीप हो जाता है, अब पाँच इंच लगाते हैं तो बेहतर होता है झिरी कटिंग करने के लिए। छः इंच लगा करके हम लोग ज़्यादातर बोर्ड की कटिंग करते हैं ताकि बोर्ड प्रॉपर तरह से हमारा कटिंग हो जाए। तो यहाँ पे grinder मशीन चला रहे हैं हम, और कभी भी grinder मशीन चला रहे हैं तो मशीन के सामने कभी भी सर या अपना शरीर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ये फंसता है और बैक मारता है, तो उस समय आपके साथ खतरा हो सकता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। और ये हमारा Cutter मशीन है जिससे टाइल्स और मार्बल हम लोग कटिंग करते हैं। ये काफ़ी सेफ होता है। इससे क्या है कि आप पूरी पकड़ से यानी अपने हाथ में इसे कंट्रोल में रख सकते हैं। आपको किसी भी तरह का इससे कटिंग, मैंने कहने का मतलब झटका लग करके आपके साथ एक्सीडेंट नहीं हो सकता है, लेकिन grinder में ऐसा हो जाता है।
ये ध्यान रहे, grinder थोड़ा रिक्सी है लेकिन Cutter रिक्सी नहीं है, ये बात हमेशा ध्यान में रखिएगा। इसलिए हम ज़्यादातर Cutter से ही झिरी कटिंग करते हैं। ऐसे तो ग्रोविंग मशीन भी है, grinder भी है, चार इंच का भी grinder मशीन है, उसकी बात अलग है, लेकिन हमारे हिसाब से सबसे सेफ और सुरक्षित जो है वो आपका Cutter मशीन है। इससे बस होता क्या है, कॉर्नर जो होता है ना वो कटिंग नहीं हो पाता है, लेकिन grinder मशीन से हमारा कॉर्नर कटिंग हो जाता है। यही दिक्कत है इसके अंदर। नहीं तो सेफ और कंट्रोल, यानी हमारे कंट्रोल में अगर कोई मशीन है तो वो Cutter मशीन होता है जिससे टाइल्स और मार्बल काटा जाता है। लेकिन जो grinder मशीन है वो हमारे कंट्रोल में ही होता है, लेकिन वो थोड़ा रिस्क होता है क्योंकि मशीन फंसना ही है। जैसे ये हमारा चार इंच का grinder है, अब ये हम चलाएंगे तो ये हमेशा ध्यान में रखेंगे grinder के सामने हमारा सर या शरीर नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ये फंसता है और बैक मारता है। कब फंसेगा कब बैक मारेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, इसलिए खतरा हो जाता है। तो इस बात को ध्यान में आपको रखना है। तो यहाँ पे हम चार इंच की grinder मशीन से ही कटिंग कर रहे हैं आपको दिखाने के लिए, लेकिन रियलिटी कहिए तो मैं Cutter और ग्रोविंग मशीन दो ही मशीन को इस्तेमाल करता हूँ। Grinder मशीन बहुत सही है आपके कटिंग के लिए, यानी झिरी कटिंग के लिए। कॉर्नर वगैरह सब कटिंग हो जाता है। जैसे हम कॉर्नर कटिंग कर रहे हैं, सीलिंग से एक पाइप हमें लेकर के आना है, तो इस काम के लिए तो ये बेस्ट है, लेकिन थोड़ा रिस्क है, आपको सावधानी से चलाना होगा, इस बात को ध्यान में रखना है। ये अभी जो मशीन है हमारा, ये चार इंच का grinder मशीन है। और एक चीज़ हम आपको बतला दें, चार इंच में आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए, चाहे 600 वाट हो या 750 वाट हो या 900 वाट हो, ये ज़्यादा लोड नहीं लेता है। ये स्पेशल झिरी कटिंग करने के लिए नहीं बना है, जो गेट ग्रिल होता है उसको थोड़ा बहुत रगड़ने के लिए बना हुआ है। झिरी कटिंग में हम लोग को हार्ड होता है, तो ज़्यादातर अगर मैं कहूँ, अगर आपको पर्सनल यूज करना है और हेवी और मजबूत चाहिए तो आप पाँच इंच का grinder मशीन लीजिए या तो Cutter मशीन लीजिए हेवी वाला। मैं अभी आगे आपको वीडियो में दिखलाऊंगा, बतलाऊंगा हर मशीन को कि हमारे पास कौन सा मशीन कितना दिन चला। अब यहाँ पे जो दीवार में हम बोर्ड कटिंग करेंगे, चार इंच से प्रॉपर तरह से हमारा कटिंग नहीं होगा, डिप नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा ये बारह मॉडलर है, इसको मार्किंग कर लिए। अब इससे थोड़ा सा ज़्यादा हम कटिंग करेंगे, हर साइड से आधा आधा इंच। तो यहाँ पे जो है हमारा पाँच इंच का grinder मशीन है, लेकिन इसके अंदर हम छः इंच का ब्लेड लगाए हुए हैं और इसको कटिंग हम कर रहे हैं। और जब भी हम grinder मशीन चलाएंगे इस तरह से, जब छः इंच का हम यहाँ पे ब्लेड लगाए हैं तो इसमें कवर भी नहीं लग पाएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा, इसीलिए हम कवर नहीं लगाए हुए हैं।
तो कभी भी ये रिस्क होता है, इसलिए सावधानी ज़रूरी है। कभी भी सावधानी से ही grinder मशीन को चलाए, ध्यान में रखते हुए। तो ये बोर्ड कटिंग के लिए तो हो गया हमारा। चार इंच के मशीन से भी कटिंग हम लोग कर सकते हैं, लेकिन ये डीप नहीं होता है, थोड़ा सा हमें ज़्यादा चीसल हैमर से कटिंग करना पड़ता है। तो ये तो बोर्ड कटिंग हो गया। बहुत से लोग क्या करते हैं, जो पाइप रहता है हमारा उसके अंदर भी थोड़ा-थोड़ा इस तरह से कटिंग कर देते हैं, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है। हम लोग अगर बराबर कटिंग कर दें तो ऊपर से मारेंगे थोड़ा लंबा कटिंग हो जाएगा, चीसल हैमर से निकल जाएगा, इसलिए हम नहीं कटिंग करते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास चार मशीन है झिरी कटिंग करने के लिए। वाल ग्रोविंग मशीन है, ये Cutter मशीन है हमारा चार इंच का और पाँच इंच का भी है। और यहाँ पे हमारे पास एक Cutter मशीन है जो हमारा टाइल्स मार्बल के लिए है, और ये है, और ये काफ़ी मजबूत है और इसे मैं ग्यारह साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। सबसे पहले मैंने इसे तीन हज़ार छः सौ रुपये में लिया था और ग्यारह साल से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। दो हज़ार नौ में लिया था। इसके अंदर कुछ नहीं हुआ है, स्विच वगैरह सब चीज़ सही है। बस इसके अंदर हुआ क्या है कि जो हमारा कार्बन है उसको कई बार बदला हूँ तो कार्बन का जो ये नट होता है कवर, वो ख़राब हो गया तो उसके ऊपर टेप लगाए हैं, और इसका लीड Wire जो है वो ख़राब हो गया तो उसको हमने बदल दिया। बाकी ये मशीन काफ़ी बेस्ट है, आज तक आर्मेचर फील्ड कुछ भी नहीं ख़राब हुआ। कार्बन सिर्फ मैंने चेंज किया है कई बार, और ये हमारे कंट्रोल में होता है, हैंड में होता है, थोड़ा कॉर्नर नहीं कटिंग करता है, लेकिन हमारे सेफ्टी के लिए ये बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। ये मॉडल फिर हम खरीदने के लिए कोशिश किए, लेकिन ये मॉडल नेम तो नाम से आ जाता है, लेकिन सेम मशीन नहीं आता है। कम दाम में आजकल मशीन मिल जाती है, इतना मजबूत नहीं मिलता है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे चार इंच का ये grinder मशीन, ये ब्लैक एंड डेकर का है, Bosch का हो या किसी भी कंपनी का हो। यहाँ पे कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, किसी कंपनी का मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ और बुराई नहीं कर रहा हूँ। मेरे हिसाब से चार इंच का मशीन कोई भी सही नहीं होता है। बहुत से लोग पूछते हैं, मैं बता देता हूँ कि हाँ आप ले लीजिए, Bosch ले लीजिए, डिवाल्ट ले लीजिए, वो अलग मैटर है, लेकिन मेरे हिसाब से वो सही नहीं होता है, क्योंकि उसके अंदर उतनी पावर नहीं होती है। और बोर्ड कटिंग करने के लिए हमें ज़्यादा Jhiri cutting करना पड़ता है, डीप नहीं जाता है, बहुत से प्रॉब्लम होते हैं। लेकिन हमारा जो पाँच इंच का है, आप लोकल ही लीजिए, वो नहीं चलेगा, थोड़ा कम लाइफ होगा लेकिन बेस्ट होगा। आप पाँच इंच का ब्लेड लगाइए, डीप कटिंग होगा आपका, अच्छा रहेगा। छः इंच का ब्लेड लगा करके बोर्ड कटिंग कर लीजिए। इसके अंदर क्या है कि स्विच ज़्यादातर ख़राब हो जाता है, तो हमारा स्विच ख़राब हो गया तो हमने बेड स्विच लगा लिया और ग्रेट वाइट का लगाए, फिर भी ये ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा पंद्रह सौ वाट लेता है मशीन, तो ये ख़राब हो जाता है, हम बदलते रहते हैं। लेकिन हमारे लिए सबसे बेस्ट अगर grinder मशीन है तो पाँच इंच लीजिए। और ये हमारा वाल ग्रोविंग मशीन है, इसकी हम तारीफ़ क्या करें, देखिए ये मशीन सही नहीं है, आप इस तरह के मशीन अगर ले रहे हैं उसमें लाइफ नहीं होती है और इसके अंदर जो है ना धूल डस्ट की अगर जो दावा करता है कंपनी, ऐसा कुछ नहीं होता है। धूल डस्ट उसी में नहीं उड़ता है जिसमें मशीन चलाते वक्त उसके अंदर लेवल पाइप लगा करके पानी कनेक्ट किया गया है। पानी गिरते रहेगा, कटिंग करते रहेगा, उसी समय नहीं उड़ेगा। बाकी ऐसे तो उड़ना ही है। ऐसे जैसे कि अगर दीवार पे आप पानी मार दिए, जैसे कि अभी हमने आपको वीडियो में दिखलाया, तो किसी भी मशीन से आप कटिंग करेंगे तो आपको धूल डस्ट ज़्यादा नहीं उड़ेगा, बहुत कम उड़ेगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। इस तरह के अगर मशीन आप वॉल ग्रोविंग लेना चाहते हैं तो आप लगाइए, ये हमेशा ध्यान में रखिएगा पैसा खर्च करने से पहले कि लाइफ नहीं होती है मशीन की। सबसे ज़्यादा लाइफ अगर बात करें तो हेवी Cutter मशीन लीजिए मार्बल वाला, और एक grinder मशीन ले लीजिए, पाँच इंच में ही कहेंगे। अगर किसी कंपनी का अगर आपका बजट है तो किसी कंपनी का आप ले लीजिए।
अब बहुत से लोगों के मन में सवाल होगा, जो बोर्ड हम लोग लगाते हैं या जो लाइट पॉइंट लगाते हैं वो कितना हाइट पे लगता है। तो मैं इसके लिए बिल्कुल सेपरेट एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको दिखला दूंगा, बतला दूंगा किस तरह से पाइप जंक्शन बॉक्स लगाते हैं या बोर्ड कितने हाइट पे लगाते हैं, कितने हाइट पे हमारा लाइट पॉइंट होता है, या पावर प्लग या फ्रिज का बोर्ड या वॉशिंग मशीन का या गीजर का या AC का, A to Z cumpleat मैं फ्रेश एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको दिखला दूंगा, बतला दूंगा। इस वीडियो में सिर्फ मैंने बतलाया है किस तरह से आप अच्छी तरह से Jhiri cutting कर सकते हैं, किस तरह से किया जाता है और कौन सा मशीन सही होता है Jhiri cutting करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो Ewc application पे हमसे बात कर सकते हैं।